नमस्कार साथियों, आज के टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं ब्लड corpuscles WBCs या फिर Leukocytes, या हिंदी में हम बोलेंगे श्वेत रक्त कणिकाएं। तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को कर दें लाइक, क्योंकि आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो मिलने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। White blood corpuscles WBCs या Leukocytes, इनका कार्य क्या होता है? ये एलर्जी, इन्फेक्शन और रोगों से सुरक्षा प्रदान करते हैं। एलर्जी, इन्फेक्शन और जितने भी रोग होते हैं उनसे हमें सुरक्षा प्रदान करते हैं डब्ल्यूबीसी, श्वेत रक्त कणिकाएं बोलते हैं। संख्या की बात करें तो संख्या इनकी मैन टू मैन या वुमेन टू वुमेन जितने भी हैं वो डिफर करती है, लेकिन इनकी संख्या मिनिमम 6000 से मैक्सिमम 10000 पर एम एम क्यूब, एक एम एम क्यूब ब्लड में इनकी इतनी संख्या होगी। अगर रेशियो देखा जाए तो आरबीसीज और WBCs का जो रेशियो है वो 600 रेशियो 1 है, यानी कि 600 आरबीसीज में आपकी एक डब्ल्यूबीसी होगी। 600 आरबीसीज का रेशियो एक WBCs के साथ होगा। संख्या अगर आपकी संख्या की कमी हो जाए, WBCs की कमी हो जाए, जिसको हम बोलते हैं ल्यूकोपीनिया, एक टर्मिनोलॉजी है बायो की, कमी को हम बोलते हैं ल्यूकोपीनिया। और अगर WBCs बढ़ रही हैं तो उस टर्मिनोलॉजी को हम बोलते हैं ल्यूकोसिथेमिया, ल्यूकोसिथेमिया। दोस्तों अगर WBCs की बहुत ही ज़्यादा संख्या बढ़ रही है, यानी WBCs बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएं, तो इसको हम बोलते हैं ल्यूकीमिया, ल्यूकीमिया। इसी को बोलते हैं ब्लड कैंसर। यानी संख्या अगर बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है WBCs को तो हम उसको ल्यूकीमिया बोलेंगे, ल्यूकीमिया, और इसी होता है ब्लड कैंसर। तो WBCs की संख्या बढ़ना हमारे लिए खतरनाक है। थोड़ी बहुत संख्या अगर बढ़ रही है तो वो ल्यूकोसिथीमिया के अंदर आएगा, बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है तो ल्यूकीमिया कहलाएगा। जीवन काल कितना होता है इनका? जीवन काल की बात करें तो WBCs का जीवन काल होता है 12 से 13 दिन, 12 से 13 दिन होता है जीवन काल। जीवन काल होता है 12 से 13 दिन। इसमें इम्पॉर्टेंट है जो आ, आपकी White blood cells होती हैं Leukocytes, वो गोलाकार हो सकती हैं, पिंडाकार हो सकती हैं, घोड़े के नाल या फिर हेडफोन के आकार का इनमें केंद्रक पाया जाता है। तो ये मेनली आपकी दो तरीके की होती हैं, कणिकामय और कणिका रहित। तो अभी देखेंगे इसमें अलग-अलग यानी ग्रेनुलाइट्स और agranulocytes में कैसे कैटेगराइज किया गया। अगर हम इसमें केंद्रक की बात करेंगे तो इसमें केंद्रक जो है आपके चार तरीके के होते हैं, गोलाकार केंद्रक होगा, पिंडाकार केंद्रक होगा, घोड़े के नाल या फिर हेडफोन के आकार का केंद्रक इसमें पाया जाता है। WBCs दो टाइप की होती हैं, कणिकामय और कणिका रहित। इंग्लिश में बोले तो ग्रेनुलाइट्स एंड agranulocytes. कणिकामय के अंतर्गत आती हैं neutrophils, basophils एंड eosinophils. ये तीन प्रकार की श्वेत रक्त कणिकाएं।
neutrophils, basophils और eosinophils, ये तीन होती हैं जो कणिका में के अंदर होती हैं, अंतर्गत आती हैं। neutrophils की जो परसेंटेज होती है वो सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट होती हैं, basophils ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट होते हैं, eosinophils टू से तीन परसेंट होते हैं, दो से तीन परसेंट। neutrophils सर्वाधिक होती हैं, सबसे ज़्यादा WBCs neutrophils होती हैं, इनका परसेंटेज से आप देख सकते हैं साठ से सत्तर परसेंट होती हैं। basophils ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट होती हैं एंड eosinophils दो से तीन परसेंट होती है। eosinophils की संख्या को बढ़ने को हम इस्नोफीलिया कहते हैं। इनका काम क्या होता है, ये एलर्जी इन्फेक्शन से सुरक्षा प्रदान करती हैं, यानी कि जो आपकी कणिका यानी granulocytes होती हैं वो एलर्जी इन्फेक्शन से जो है सुरक्षा प्रदान करती हैं। जबकि monocytes जो होते हैं, monocytes, लिम्फोसाइट्स, ये किसके अंतर्गत आती हैं, ये agranulocytes के अंतर्गत आती हैं, कणिका रहित हम इसको बोलते हैं। monocytes की जो संख्या होती है वो तीन से आठ परसेंट होती है, लिम्फोसाइट्स की संख्या बीस से पच्चीस परसेंट होती है। लिम्फोसाइट्स जो लिम्फोसाइट WBCs हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट WBCs हैं, यही इम्यूनिटी आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करती हैं, प्रतिरक्षा इन्हीं के द्वारा आती है, इम्यूनिटी बूस्ट होती है, प्रतिरक्षा प्रदान करते हैं ये। आगे देखते हैं neutrophils केंद्रक कैसा होता है इनका, पिंडाकार केंद्रक होता है neutrophils. इसमें देख रहे हैं डायग्राम दे सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः से सात पिंड केंद्रक होते हैं, यानी छः से सात लोब का केंद्रक होता है neutrophils की। basophils बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। घोड़े के नाल के आकार का केंद्रक होता है, यहाँ पे आपको बना दिख रहा है ये घोड़े का नाल। Horse shoe, horse shoe shape होता है, या हम हेडफोन के आकार का भी केंद्रक बोलते हैं basophils का। eosinophils, इस्नोफीलिया होती है, इनकी परसेंटेज जब बढ़ जाती है, जब भी कोई पैरासाइट्स आपकी बॉडी में जाते हैं, पैरासाइट्स, ऐसे पैरासाइट्स जो एलर्जी आपको डेवलप करें बॉडी में जाके, तो उसकी संख्या को बढ़ जाने को हम इस्नोफीलिया बोलते हैं। ये चार पिंड वाला केंद्रक होता है, आप ये देख सकते हैं डायग्राम में, इसमें चार पिंड बने हुए हैं। monocytes है, monocytes इनका केंद्रक गोलाकार होता है, ये सबसे बड़ी WBCs होती हैं monocytes. लिम्फोसाइट्स, इनका भी केंद्रक कैसा होता है, गोलाकार होता है। लिम्फोसाइट्स सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी होती है, सबसे बड़ी monocytes और सबसे छोटी WBCs होती हैं लिम्फोसाइट्स। ये क्या करती हैं, प्रतिरक्षा प्रदान करती हैं और ये कई के तरीके की होती हैं, T four T three lymphocytes होती हैं। और लिम्फोसाइट्स मेनली बनती कहाँ से हैं, थाइमस ग्लैंड से बनती हैं। लिम्फोसाइट्स पहले क्या होती हैं, ये अपरिपक्व होती हैं, यानी मैच्योर नहीं होती हैं। तो क्या होता है कि लिम्फोसाइट्स मेनली दो जगह से निकलती हैं, थाइमस ग्लैंड से निकलती हैं और बोन मैरो से, अस्थि मज्जा से निकलती हैं। थाइमस ग्लैंड से टी लिम्फोसाइट्स निकलती हैं। ये क्या करती हैं, इनको ट्रेनिंग दी जाती है और यहाँ से जो निकलती हैं बोन मैरो से, इसको हम बोलते हैं बी लिम्फोसाइट्स, ठीक है।
ये चार तरीके की सेल्स का निर्माण करती हैं, जिसको हम बोलते हैं helper T cells, killer T cells, super suppressors T cell and memory T cells. तो होता क्या है कि ये जो टी सेल्स होती हैं ये लिम्फोकाइनिन हार्मोन्स को एक्टिवेट करती हैं और जिससे ये एक्टिव हो जाती है और ये एंटीजन्स को क्या कर लेती हैं, ये पहचान जाती हैं। और उसके बाद क्या करेंगी, जैसे ही ये टी सेल्स एक्टिवेट होती हैं और ये फिर टी सेल्स के पास जाती हैं, किलर टी सेल्स के पास, और वो उस एंटीजन को मार देता है। ठीक है, तो जब भी कोई नया पैथोजन आता है तो हमारी जो WBCs होती हैं वो पहचान नहीं पाती हैं और इस वजह से शुरुआत में उनको वो अपरिपक्व होती हैं। लेकिन क्या होता है कि एक बार वो पैथोजन बॉडी में आ गया है तो फिर एक बार वो पहचान जाएंगी तो उनके पास वो मेमोरी टी सेल्स में जाके डेवलप हो जाएंगी, यानी मेमोरी सेल्स में स्टोर हो जाएंगी, जिस वजह से WBCs हमारी जान जाएंगी, लिम्फोसाइट जान जाएंगी कि ये यही वाला एंटीजन था जो एक बार आ चुका और इसको मारने का तरीका वो पहले से जान चुकी हैं। इसी वजह से जब भी कोई नया वायरस हमारी बॉडी में जाता है तो वो ज़्यादा इन्फेक्शन फैलाता है या ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। लेकिन धीरे-धीरे क्या होती है कि धीरे-धीरे उसका प्रभाव कम होता जाता है जब वो कई बार आपकी बॉडी में जाता है या दोबारा जब जाता है वही पैथोजन या वही वायरस। जैसे कि आप कोविड का देख सकते हैं, तो कोविड का वायरस जब पहली बार लोगों के बॉडी में गया तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई, लेकिन धीरे-धीरे क्या हुई, हर्ड इम्यूनिटी आ गई। या वैक्सीनेशन में हम करते ही हैं कि उस, उस डेड जो आपका वैक्सीनेशन में आपकी जो वायरस होता है, वायरस का डेड फॉर्म देते हैं, मतलब रिप्लिकेट नहीं कर पाता है, बॉडी में जाता है, और उसके बाद इससे हमारी टी फोर लिम्फोसाइट जो होती हैं वो एक्टिवेट हो जाती हैं, वो उनको किल करने का तरीका जान जाती हैं, इसी को बोलते हैं हर्ड इम्यूनिटी। तो टी फोर मेनली वैक्सीनेशन का काम क्या होता है, वैक्सीनेशन इसीलिए किया जाता है ताकि हम मेमोरी टी सेल्स को एक्टिवेट करें, यानी कि मेमोरी टी सेल्स हमारी जान जाएं, उस पैथोजन मारने का तरीका जान जाएं, डेवलप हो जाएं, इसीलिए वैक्सीनेशन किया जाता है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं इसी तरह नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।